दोस्तों, जैसे दिन के बाद रात होती है, उसी प्रकार यह बात भी सत्य है कि जिसने इस मृत्यु लोक पर जन्म लिया है उसकी मृत्यु तो निश्चित है। अर्थात इस पृथ्वी लोक पर अगर कुछ सत्य है तो वह है मृत्यु। फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इस सच्चाई को स्वीकार नहीं करते। आप सभी ने ये तो देखा ही होगा कि hindu dharm में मृत्यु के बाद शव को जलाया जाता है। साथ ही आपने यह भी देखा होगा, अगर किसी की मृत्यु सूर्यास्त के बाद होती है तो उसका दाह संस्कार अगले दिन किया जाता है। ऐसे में आपने एक बात तो गौर की होगी कि अगर परिवार में किसी की मृत्यु शाम को होती है तो उसके शव को अकेला नहीं छोड़ा जाता। परंतु क्या आप यह बात जानते हैं कि शव को अकेला क्यों नहीं छोड़ा जाता? अगर नहीं जानते तो इस वीडियो को अंत तक देखें। हम इस वीडियो में आपको इन्हीं सवालों के जवाब देंगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो बनाने में हमारा हौसला बढ़ाएं, ताकि हम ऐसे ही इतिहास की और नई नई रहस्यमयी जानकारियां आप तक पहुंचा सकें। तो आगे बढ़ते हैं। तो आइए आज हम आपको garud puran के माध्यम से ये बात बताने जा रहे हैं। मित्रों, हमारे hindu dharm में मृत्यु के बाद शव को अकेला क्यों नहीं छोड़ा जाता, ये बात बताने से पहले कब कब अथवा किन परिस्थितियों में शव का अंतिम संस्कार नहीं किया जाता और उसे टाल दिया जाता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि hindu dharm में अगर किसी की मृत्यु सूर्यास्त के बाद होती है तो उसके शव को रात भर घर पर ही रखा जाता है और अगले दिन दाह संस्कार किया जाता है। इसके अलावा अगर किसी की मृत्यु पंचांग समय में होती है तो उसके शव को भी कुछ समय के लिए घर पर ही रखा जाता है और जब पंचांग काल समाप्त होता है तो उसके बाद ही उसका दाह संस्कार किया जाता है। क्योंकि garud puran में बताया गया है कि सूर्यास्त के बाद अथवा पंचांग काल में किसी शव का दाह संस्कार किया जाए तो उसे मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती। इसीलिए अगर कोई रात में मर जाए तो ऐसी स्थिति में लाश को शमशान नहीं ले जाया जाता, सुबह होने का इंतजार किया जाता है और ऐसे मृत शरीर को एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ा जाता।
कोई ना कोई उसके पास जरूर रहता है। मृत शरीर को अकेला नहीं छोड़ने का सबसे बड़ा कारण है कि शव को अगर अकेला छोड़ दिया जाए तो हो सकता है कि कुत्ते बिल्ली जैसे जानवर उसे नोच खा जाएं। और garud puran की माने तो मृत्यु आत्मा को ऐसे ही यातनाएं सहनी पड़ती हैं। साथ ही ऐसा माना जाता है कि अगर उसे अकेला छोड़ दिया जाए तो उससे गंध आने लगती है। ऐसे में यह जरूरी हो जाता है कि वहां कोई व्यक्ति बैठा रहे और धूप या अगरबत्ती जलाता रहे ताकि उसकी गंध चारों तरफ ना फैले। garud puran के अनुसार भगवान विष्णु गरुड़ जी के पूछने पर कहते हैं, हे पक्षीराज, इन सबके अलावा अगर किसी की मृत्यु हो जाती है और उसकी कोई भी संतान नहीं है, ऐसे समय में भी शव को घर पर रखा जा सकता है जब तक कि उसका पुत्र अथवा पुत्री ना आ जाए, क्योंकि जब तक खुद की संतान उसको मुख अग्नि नहीं देती तो उसका उद्धार नहीं हो पाता। अर्थात वे कई वर्षों तक इसी मृत्यु लोक में भटकता रहता है। इसके बाद विष्णु जी बताते हैं कि अगर सूर्यास्त के बाद किसी मृत शरीर को जला दिया जाए अथवा उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाए तो वे मृत्यु आत्मा असुर, दानव अथवा पिशाच की योनि में जन्म लेती है, जहां उसे कई तरह के कष्ट भोगने पड़ते हैं। और यही वजह है कि hindu dharm में रात को अंतिम संस्कार करने से मना किया गया है। आगे विष्णु जी बताते हैं कि रात में अगर मृत्यु शरीर को अकेला छोड़ दिया जाए तो उसके आसपास भटक रही दुरात्माएं भी उसमें प्रवेश कर जाती हैं, जिससे मृतक के साथ साथ उसके परिजनों को भी कई तरह के कष्ट भोगने पड़ते हैं। साथ ये भी बताते हैं कि शव को अकेला इसीलिए नहीं छोड़ा जाता क्योंकि मरे हुए व्यक्ति की आत्मा वहीं पर भटकती है और अपने परिजनों को देखती रहती है। कहा जाता है कि मौत के बाद इंसान का शरीर आत्मा से खाली हो जाता है और इसी वजह से किसी बुरी आत्मा का उस मृत शरीर पर अपना अधिकार जमा सकता है। और यही वजह है दोस्तों कि रात में शव को अकेला नहीं छोड़ा जाता और कोई ना कोई इसकी रखवाली करता रहता है।